सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। पूर्व व्याख्यान में मैंने आपके सामने द्वितीय अंक के प्रथम पद्य के विषय में विस्तृत जानकारी दी थी और उसी पद्य के संबंध में, उसमें प्रयुक्त पदों के संबंध में जानकारी प्राप्त करना भी आवश्यक है। तो इसमें जो पद प्रयुक्त किए गए हैं उनमें से एक पद है तंत्र युक्तिम। तो तंत्र युक्ति, तंत्रस्य युक्तिम, ये षष्ठी तत्पुरुष समास है। और युक्ति पद किस प्रकार से बनता है? युज धातु से तीन प्रत्यय लगकर युक्ति बनता है स्त्रीलिंग में, और उसके बाद द्वितीय विभक्ति एक वचन में तंत्र युक्तिम रूप प्राप्त होता है। मंडलम अभिलिखंती, तो मंडलम और अभिलिखंती, अभिलिखंती सरल है, अभिपूर्वक लिख धातु से लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में ये रूप है। और अगला जो पद है वो है मंत्र रक्षण परास्ते। तो इसको जो है हम समास, पहले समास विग्रह करेंगे। तो मंत्रई रक्षण पराह, मंत्र रक्षण पराह, या मंत, मंत्राणाम वा, ये मैंने इसलिए कहा कि मंत्र दोनों अर्थ हैं इसके, एक तो आ, सपेरा के पक्ष में और दूसरा जो है वो आ, राजा के साथ जो व्यवहार करता है राजसेवक, उसके पक्ष में भी है। तो इसलिए मंत्रई रक्षण परा यदि अर्थ है तो ये है सपेरे के पक्ष में, और मंत्राणाम रक्षण परा तो मंत्र अर्थात गुप्त मंत्रणाएं, राज के राजकीय गुप्त जो योजनाएं इत्यादि हैं उनको। तो इसलिए यहाँ पे मंत्रई और मंत्राणाम दोनों ही हो सकता है। तो मंत्रई रक्षण परा, मंत्राणाम रक्षण परा वा। तो यहाँ पे तत्पुरुष समास है। यदि मंत्र ही करेंगे तो तृतीया तत्पुरुष, मंत्राणाम करेंगे तो षष्ठी तत्पुरुष। अब अगला पद है सर्प नराधिपाव उपचरंती। तो यहाँ पे देखिए सर्प नराधिपौ, ये द्वंद्व समास है। सर्पश्च नराधिपश्च, तो ये सर्प नराधिपौ द्विवचन में होगा, और सर्प नराधिपौ और उसके बाद उपचरंती, तो यहाँ पे औ है तो उसके बाद स्वर है उ, तो एच ओ यावा से औ के स्थान पर आ, क्या हो जाएगा, आव हो जाएगा। तो इसलिए कहा सर्प नराधिपाव उपचरंती, ये समस्त बनेगा पद। और सर्प नराधिप मैंने आपके सामने बताई है, नराधिप नराणाम अधिपः नराधिपः। और यहाँ पर भी श्लेष अलंकार है क्योंकि एक एक पद एक से अधिक अर्थों में प्रयुक्त हुआ है, और आर्या छंद जिसके विषय में हम पूर्व में भी आपके साथ बात कर चुके हैं।
अब देखिए ये मंच पर आता है ये आहितुंडिक, और मंच पर आते ही मंच पर जो है आकाश भाषित से बात करता है। गद्य भाग जो है वो आकाश भाषित कहला है। तो यहाँ पर ये जानना भी आवश्यक है कि आकाश भाषित होता क्या है। आकाश भाषित एक पारिभाषिक शब्द है, नाटक में इसका प्रयोग होता है कि मंच पर दूसरा पात्र नहीं है, परंतु जो पात्र मंच पर है वो इस प्रकार से जो है वो अभिनय करता है कि कि वो जो है दूसरे पात्र की बात सुन रहा है और उसको सुनकर वो उसी प्रश्न को जो दूसरा पात्र बोल रहा है उसको मंच पर बोलता है और उसके बाद उसका उत्तर भी देता है, ताकि जो मंच जो नाटक देखने वाले हैं उन्हें ये भी पता चल जाए कि जो आकाश भाषित में जो पहला पात्र है, दूसरा जो यहाँ उपस्थित नहीं है, वो इस पात्र से क्या बात कर रहा है और इसका उत्तर क्या है। इसी को हम आकाश भाषित बोलते हैं। तो यहाँ पर आकाश भाषित के माध्यम से ये जो सपेरा आया है, ये आहितुंडिक ये बातें करता है और इस समय वो कहता है कि क्या पूछ रहे हो कि मैं कौन हूँ। देखिए जो पूछने वाला है वो मंच पर नहीं है, परंतु ये एक पारिभाषिक तरीका है नाटक में, तो नाटकीय ढंग से वो स्वयं मंच पर बोल रहा है कि क्या कह रहे हो, मैं कौन हूँ। तो फिर बताता है कि मैं सांप का खेल दिखाने वाला एक सपेरा हूँ। तब वो फिर कहता है क्या कहते हो कि तुम भी सांप के खेल से खेलना चाहते हो? तो कहता है नहीं। फिर उसका उत्तर भी स्वयं देता है, कहता है कि तुम तो सांप से खेल ही रहे हो क्योंकि तुम राजसेवक हो। उसने पूछा तुम कौन हो, तो वो कहता है मैं राजसेवक हूँ। तो कहता है तुम तो सांप से खेल ही रहे हो। तो उसी संदर्भ में ये पंक्तियां जो आहितुंडिक बोलता है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, और वो कहता है कि अमंत्रौषधि कुशलो व्यालग्राही प्रमत्तो अग्रहीतांकुशो मतंगजारोही। स्लैश डाला हुआ है क्योंकि पाठ जो है वो भेद मिलता है, किन्हीं पुस्तकों में पाठ इस प्रकार से मिलता है और किसी में दूसरा मिलता है, तो इसलिए दोनों पाठ मैंने इसमें आपके सामने लिखे हैं। और मत मत गजावरोही, मत गजवरारोही दूसरा पाठ है। लब्धाधिकारो जितकाशी राजसेवक इत्येते त्रयोप्यवश्यम विनाशम अनुभवन्ति। तो देखिए यहाँ पे बड़ी महत्वपूर्ण बात ये जो व्यक्ति है आहितुंडिक ये कहता है, जब उसको पता चलता है कि वो व्यक्ति राजसेवक है और वो सांप का खेल वो भी देखना चाहता है या खेलना चाहता है सांपों से, तो वो कहता है कि देखो अमंत्रौषधि कुशलो, अमंत्र, मंत्र और औषधि में जो कुशल नहीं है, मंत्र औषधि कुशल, मंत्रों का प्रयोग और औषधि का प्रयोग करने में कुशल, लेकिन अ कहा तो यहाँ नए तत्पुरुष है तो अकुशल हो गया कि मंत्र औषधियों के प्रयोग में जो कुशल नहीं है। ऐसा व्यालग्राही, सांप को पकड़ने वाला। देखिए, सांप को पकड़ने जंगल में जाना सबसे बड़ा भयंकर काम है, और ऐसे व्यक्ति के लिए जो ना तो सांप के विष को दूर करने के लिए मंत्र जानता है और ना ही उसे कोई औषधि पता है कि यदि काट ले सांप, डस ले तो उस, उसका डंक कैसे दूर किया जाए। तो वो व्यक्ति यदि सांप को पकड़ना चाहता है या सांप को पकड़ता है तो उसकी क्या स्थिति होगी, ये हम कल्पना कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा व्यक्ति कौन, दूसरा कौन? प्रमत्तो या अगृहीत अंकुशो मतंगज आरोही। प्रमत्तो, प्रमत्तो मीन्स होता है पागल, और अगृहीत अंकुशो या हम इसका दूसरा जो पद प्रयुक्त होता है अन्य पाठों में वह अगृहीत अंकुशो, अर्थात अंकुश हाथ में ना रखने वाला। एक तो पागल और दूसरा अंकुश हाथ में ना रखने वाला, दोनों ही अर्थ हम कर सकते हैं। तो रखने वाला मतंगजारोही, मतंगज, मतंगज मीन्स मत, जो पागल हाथी है। मतंगज यहाँ केवल हम यहाँ पे कहेंगे हाथी, तो हाथी पर चढ़ने वाला, मस्त हाथी पर, और मत गजावरोही और पागल हाथी पर चढ़ने वाला, दोनों ही हम अर्थ कर सकते हैं। एक अर्थ प्रमत्तो मतंगजारोही, एक तो पागल व्यक्ति हाथी पर सवार होने वाला, और दूसरा है अगृहीत अंकुशो, अंकुश हाथ में ना लेकर मत गज वरारोही, पागल हाथी पर चढ़ने वाला, तो दूसरा। और तीसरा लब्धाधिकारो, अधिकार को प्राप्त करके जितकाशी, जितकाशी में जय के गर्व से युक्त, मतलब अधिकार को प्राप्त करने वाला, जीत के गर्व से युक्त राजसेवक, राजा का सेवक। इति एते, तो ये इति एते, तो ये एते मीन्स ये, त्रयोपि तीनों ही अवश्यम विनाशम अनुभवन्ति, अवश्य ही विनाश को प्राप्त होते हैं। तो तीन कौन कौन, देखिए पहला तो मैंने आपको बताया कि ना मंत्र उसको उच्चारण आता है सांप के विष को दूर करने के लिए, और ना ही औषधि। सांप को वश में करने के लिए मंत्र और उसके विष को दूर करने के लिए औषधि, इन दोनों का प्रयोग उसको नहीं आता, लेकिन फिर भी उसने वो सांप को पकड़ लेता है, तो उसका विनाश अवश्यम भावी है। इसी प्रकार से कोई पागल व्यक्ति हाथी पर चढ़ जाए तो जो है हाथी जो है वो किस प्रकार से उसको हाथी को किस प्रकार से चलाना है, किस हाथी के साथ कैसे व्यवहार करना है, वो नहीं आता। या फिर हम ये कहते हैं कि अंकुश हाथ में नहीं है उसके, अंकुश जिससे छड़ी, जिससे हाथी को जो है वो चला, संचालन किया जाता है उसका, वो है नहीं है और हाथी पागल है। तो ऐसे वाइल्ड या जंगली हाथी को ऊपर जो चढ़ जाए तो कभी भी हाथी जो है उसको वहां से गिराकर पैरों तले कुचल सकता है। और इसी तरह से तीसरा जो कहा कि ऐसा राजसेवक जिसको कि राजा से बहुत अधिकार प्राप्त हो गया, किसी बहुत पद पर वो राज्य में काम कर रहा है, लेकिन उस पद को प्राप्त करने का जो गर्व है उस गर्व में वो अंधा हो चुका है। तो ऐसा राजसेवक अवश्य ही किसी ना किसी दिन विनाश को प्राप्त होता है। देखिए व्यवहार में भी हम देखते हैं, ये जो मैं तीसरी बात कह रही हूँ, लब्धाधिकारो जित काशी राजसेवक, आज के समय में भी ये उतना ही जो है वो उपयोगी बात है, प्रासंगिक है, क्योंकि जब भी कोई उच्च पद पर अधिकार को प्राप्त कर लेता है तो भले ही वो उस समय अपने अधिकार का दुरुपयोग करते हुए बहुत ऊंचा चला जाता है, उन्नति को प्राप्त करता है, लेकिन ये बहुत सारे ऐसे हमने देखे हैं विशेष जो गणमान्य जो राजसेवक हैं, राजाधिकारी हैं, वो आज जेल के अंदर बैठे हुए हैं। तो ये उसी समय उसका परिणाम मिले ये आवश्यक नहीं है, उसका परिणाम अंत में जो है वो बुरा ही होता है और वो विनाश को प्राप्त होते हैं। तो इसलिए जब उसने कहा उस व्यक्ति ने कि मैं भी सांप का खेल, सांप से खेलना चाहता हूँ, तब ये कहता है कि क्योंकि तुम राजसेवक हो और राजसेवक का भी कार्य जो है उतना ही जो है खतरनाक है जितना कि सांप का खेल दिखाना। तो यहाँ पर वो ये बताना चाहता है कि यदि राजा के साथ व्यवहार करना है, राजा की सेवा करनी है, तो ये उतना सरल नहीं है। ये व्यक्ति स्वयं भी राजसेवक है, तो इसलिए ये अपने अनुभव की बात भी बता रहा है और कह रहा है कि अगर राजा के साथ व्यवहार करना है तो हमें उस राजा के प्रति ईमानदारी से कार्य करना होगा, अन्यथा जो वो व्यक्ति जो है अवश्य विनाश को प्राप्त हो जाता है। अब देखिए, अब जो ये सपेरा है ये राक्षस से मिलने आया है, क्योंकि ये राक्षस का गुप्तचर है और राक्षस ने इसको चंद्रगुप्त के राज्य में क्या हो रहा है उस सब की जानकारी प्राप्त करने के लिए भेजा है। वास्तव में ये राक्षस का गुप्तचर है विराध गुप्त, ये इसका मित्र भी है, परंतु इसको सपेरे के वेश में उसने राज्य में भेजा हुआ है। अब ये वहां से पता लगाकर आया है और वहां पर जो उसने देखा उसका प्रस्तुत पद्य में वो वर्णन कर रहा है। वो, वो उसने ये देखा कि किस तरह से चा, चाणक्य ने चंद्रगुप्त के आसपास सुरक्षा कवच तैयार किया हुआ है और चंद्रगुप्त का राज्य किस प्रकार से उन्नति को प्राप्त कर रहा है कौटिल्य के कारण। तो उसी बात को देख कर आया है। और क्योंकि यहाँ पर ये राक्षस के साथ रहता है, नंदों के अमात्य का ये मित्र है और उसने राक्षस के भी कार्यों को देखा हुआ है कि राक्षस इस समय किस प्रकार से चंद्रगुप्त से राज्य लक्ष्मी को छीनने के लिए योजनाएं बना रहा है। तो दोनों ही उसने चीजों को देखा है, राक्षस के प्रयत्न भी वो देख रहा है और चाणक्य के राज्य में भी वो उसके जो है कार्यों को देख कर आया है। तो यहाँ पर प्रस्तुत पद्य के माध्यम से वो उस दोनों के कार्यों की प्रशंसा करते हुए कहता है कि ये पद्य आपके सम्मुख है। कौटिल्य धी रज्जु निबद्ध मूर्तिम मन्ये स्थिराम मौर्य नृपस्य लक्ष्मीम उपाय हस्तैरपि राक्षसेन विकृष्यमाणाम इव लक्ष्यामि। तो इस पद्य को जब हम पढ़ते हैं तो हमें एक आधुनिक खेल या आधुनिक क्या प्राचीन समय में भी खेला जाता है जिसको हम कहते हैं रस्सा कसी और उसको टग ऑफ वार कहते हैं। उसमें क्या होता है कि दो तरफ जो है वो रस्से को खींचने वाले दो छोरों पर होते हैं, एक अपनी तरफ खींचता है, दूसरा अपनी तरफ खींचता है। तो यहाँ पर भी उसी प्रकार से उसी जो खेल के माध्यम से इस पद्य को स्पष्ट करते हुए सपेरा जो है वो कहता है। तो क्या कहता है देखिए, कहता है कि कौटिल्य धी, कौटिल्य की धी मीन्स बुद्धि, बुद्धि रूपी रज्जु, रज्जु मीन्स रस्सी, तो कौटिल्य की रस्सी रूपी, कौटिल्य की बुद्धि रूपी रस्सी से निबद्ध बांधे गए मूर्तिम आकृति वाले। और उसके बाद कहा कि मौर्य नृपस्य लक्ष्मी, मौर्य नृप चंद्रगुप्त, राजा चंद्रगुप्त की लक्ष्मी को स्थिराम मन्ये, स्थिर समझता हूँ। तो अगर हम इसको इस प्रकार से भी कर सकते हैं कि चंद चाणक्य की बुद्धि रूपी रस्सी के से के द्वारा बंधे हुए आकार वाली लक्ष्मी को किसकी, मौर्य नृप से पहले ले सकते हैं, चंद्रगुप्त की, राजा चंद्रगुप्त की कौटिल्य की बुद्धि रूपी रस्सी से बांधी हुई आकृति वाली लक्ष्मी को स्थिराम मन्ये, स्थिर समझता हूँ।
तो मैंने जैसा कि आपको बताया, जो टग ऑफ वॉर वाली जहाँ ये बात है, रस्साकसी वाली, तो यहाँ हम ये इसको इस प्रकार से इसकी कल्पना करते हैं कि ये जो लक्ष्मी है, लक्ष्मी क्या है, राज्य लक्ष्मी, राज्य, तो उसकी वास्तव में तो कोई आकृति नहीं होती है, लेकिन इन्होंने इस पद्य में उसको एक आकार दे दिया कि लक्ष्मी जो है एक आकार वाली स्त्री है, और उसको जिस तरह रस्सी से बांध लें तो रस्सी से बांध से एक तरफ से एक खींचे, दूसरी तरफ से दूसरी खींचे, तो उस लक्ष्मी की, उस स्त्री की क्या दशा होती है, ये यहाँ बताया गया। तो अब एक तरफ तो उसको बांध लिया किसने, कौटिल्य ने, चंद्रगुप्त की जो लक्ष्मी है उसको कौटिल्य ने अपनी बुद्धि रूपी रस्सी से बांध लिया है, अर्थात अपनी बुद्धि का प्रयोग करके कौटिल्य ने चंद्रगुप्त में जो राज्य लक्ष्मी को स्थिर कर दिया है, अर्थात उसका राज्य पूर्ण रूप से प्रतिष्ठित कर दिया है कौटिल्य ने अपनी बुद्धि का प्रयोग करके। ये ऐतिहासिक घटना है, इसको हम जानते हैं कि किस तरह से चाणक्य ने चंद्रगुप्त के राज्य को सुदृढ़ किया, और इस नाटक में भी हमने इस प्रकार से पूर्व अंक में पढ़ा। तो वो उसने किससे किया, रस्सी से। तो जिस तरह से किसी मूर्ति को रस्सी से बांधकर जो है स्थिर कर दिया जाए, परंतु अगली पंक्तियों में राक्षस उस स्थिर हुई लक्ष्मी को, लक्ष्मी रूपी स्त्री को उस क्या व्यवहार उसके साथ कर रहा है, ये बताया कि उपाय हस्त ही राक्षसेन अपि, राक्षस के द्वारा भी उपाय हस्त ही, उपाय रूपी हाथों से विकृष्यमाणाम इव, खींची जाती हुई सी लक्ष्यामी देख रहा हूं। वो कह रहा है कि एक तरफ तो लक्ष्मी जो है उसको मौर्य में स्थिर कर दिया, किससे, अपनी बुद्धि रूपी रस्सी से बांध कर। अब दूसरी तरफ राक्षस भी उस लक्ष्मी को अपनी ओर खींचने का प्रयास कर रहा है, अर्थात उस लक्ष्मी को चंद्रगुप्त से छीनना चाह रहा है। तो कैसे छीनेगा, देखिए उसने तो बुद्धि रूपी रस्सी से बांध लिया है, अब इसके ये किससे खींच रहा है, तो कहा कि राक्षस के द्वारा उपाय रूपी हाथ, उपाय मतलब साम, दान, दंड और भेद, ये जो राजनीति के उपाय हैं, इनका प्रयोग करके वो राक्षस उस राज्य लक्ष्मी को जिसको कि चाणक्य ने चंद्रगुप्त में स्थिर कर दिया है, उसको मानो खींच रहा है, ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि जैसे रस्साकसी में कभी एक तरफ खींच ज्यादा जाता है, कभी दूसरी तरफ, और दोनों बराबर के बलवान हैं, यही स्थिति यहाँ पर है। लक्ष्मी बीच में है लक्ष्मी आकृति के रूप में अगर हम देखें तो वो दृश्य हमें दिखाई देगा रसाकसी वाला कि एक तरफ लक्ष्मी को एक खींचता है, दूसरी तरफ दूसरा खींचता है। तो यहाँ पर कहने का तात्पर्य है कि ना तो चाणक्य की बुद्धि के द्वारा किए गए प्रयोगों में कोई कमी है, और दूसरी तरफ जो है उस राज्य लक्ष्मी को जिसको कि कौटिल्य ने चंद्रगुप्त को दे दिया, अब वो राक्षस भी भिन्न भिन्न उपाय करके अपनी और उस राज्य लक्ष्मी को खींचना चाहता है, प्राप्त करना चाहता है। तो दोनों के विषय में, दोनों के चरित्र के विषय में, दोनों की राजनीतिक योजनाओं के विषय में यहाँ पर बराबर बराबर बताया गया है कि दोनों भी एक दूसरे से कम नहीं है। तो यहाँ पर देखिए इस पद्य में प्रयुक्त होने वाले जो शब्द हैं वो आपके सामने हैं। कौटिल्य धी रज्जु निबद्ध मूर्तिम, ये एक पूरा पद है। कौटिल्य धी, कौटिल्यस्य धी, धी बुद्धि को कहते हैं, और कौटिल्य धी ये तत्पुरुष समास है, और सा एव रज्जुः या कौटिल्य धीरेव रज्जुः, कौटिल्य धी रज्जु बना और ये कर्मधारय हुआ, और तया निबद्धा मूर्ति यस्या, उसके द्वारा जिसकी मूर्ति को बांध लिया गया है, तो ये बहुव्रीहि समास है। तो द्वितीय एक वचन में मूर्ति में ना, तो ताम। और फिर दूसरा जो पद है उपाय हस्तैरपि, उपाय हस्त, हमने कहा उपाय रूपी हस्त, तो उपाया एवं हस्ताः, हस्त यद्यपि दो होते हैं परंतु यहाँ पर जो है अनेक हस्त के उपायों के साथ हस्त जो है वो दो होते हुए भी अनेक उपायों का प्रयोग करने के कारण यहाँ पे बहुवचन में प्रयोग है। और उपाय एवं हस्ताः ये कर्मधारय है और तही जो है तृतीया बहुवचन में उपाय हस्तही और अपि संधि की हुई है। इसी प्रकार विकृष्यमाणाम इव, तो विकृष और शानच, उससे बनता है विकृष्यमाण और टाप प्रत्यय विकृष्यमाणा, और उसके बाद अलंकार है इसमें उत्प्रेक्षा और छंद यहाँ पे उपजाति। तो उत्प्रेक्षा अलंकार और उपमा अलंकार दो ऐसे अलंकार हैं जिनमें इव का प्रयोग हम देखते हैं, परंतु दोनों में इव का प्रयोग का जो है वो अंतर होता है। उपमा अलंकार में तो साम्य होता है, साम्यम वाच्यम अवैधर्म्यम, परंतु उत्प्रेक्षा अलंकार में साम्य इस प्रकार का नहीं होता। भवेत् संभावनोत्प्रेक्षा प्रकृतस्य परात्मना, अर्थात जो प्रकृत विषय है उसको जो है उपमान के रूप में उसकी संभावना मात्र की जाती है कि संभव है कि मा, मानो, जिसको मानो प्रयोग करते हैं, तो इव यहाँ पे संभावना के लिए प्रयुक्त हुआ है, इसलिए यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। यहाँ पे छंद की बात करें तो इस पद्य में उपजाति छंद है और उपजाति छंद का लक्षण मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया है और उसका अर्थ यही है कि जिसमें जो है, जो पूर्व इंद्र वज्रा और उपेंद्र वज्रा दो छंद हैं, उनके जो गुण उसमें हों, अर्थात जो चार पद पंक्तियां होती हैं पद्य में, तो दो पद पंक्तियां इंद्रवज्रा छंद और दो पंक्तियां उपेंद्र वज्रा छंद की होती हैं। इंद्रवज्रा का मैंने बताया कि वर्णों का क्रम और वर्णों की संख्या किस प्रकार से है। स्याद इंद्रवज्रा यदि तौ जगौ गह, मतलब तेरह वर्ण है इसमें, तौ, दो तगण, जगण, गुरु और एक और गुरु, तो इस तरह से दो तगण, जगण और दो गुरु, तो इस प्रकार से जिस क्रम हो अगर वर्णों का, तो ये इंद्रवज्रा है। तो यदि इस किसी भी पद्य के दो पद इस इंद्रवज्रा में हो और उसके बाद दो पद जो अगले हैं वो उपेंद्र वज्रा में हो, और उपेंद्र वज्रा में वर्णों का क्रम है जत जास ततौ ततो गौ, जगण तगण जगण, उसके बाद दो गुरु, तो इस तरह का क्रम हो दो पद उसमें पादों में, दो पंक्तियों में, तो ये उपजाति छंद है। तो यदि हम कहें तो उपजाति छंद इंद्रवज्रा और उपेंद्र वज्रा का मिश्रण कहलाता है। अब देखिए, अब यहाँ पे पुनः जो आहितुंडिक है वो एक और पद्य जो है वो कहता है, और उसमें भी राज्य लक्ष्मी किस तरह से जो है दुखी हो रही है, क्योंकि वो देख रहा है कि जिस चाणक्य भी चंद्रगुप्त की राज्य लक्ष्मी को, चंद्रगुप्त के राज्य को स्थिर करने में यद्यपि उसने भी बहुत परिश्रम किया है, उसने स्थिर कर दी है, परंतु जो राक्षस है उसको वापस छीनने के लिए वो भी कोई कम प्रयत्न नहीं कर रहा है। तो इन दोनों के बीच में फंसी हुई राज्य लक्ष्मी की क्या स्थिति है, ये प्रस्तुत श्लोक के माध्यम से बताया गया है। यहाँ बड़ा ही सुंदर एक जंगली हाथियों के माध्यम से इस पद्य को स्पष्ट किया गया है कि किस तरह से दो जंगली हाथियों की परस्पर लड़ाई में जो हथिनी है, गजनी, गजवशा कहा गया है, उसकी क्या दशा होती है। मतलब कि दोनों ही हाथी जो है वो एक ही जो गजवशा है उसको प्राप्त करना चाहते हैं, तो दोनों ही बलवान हैं, तो दोनों कभी एक हाथी उसको अपनी तरफ खींचता है, आकर्षित करता है, तो दूसरा हाथी पुनः वहां से उसको खींचने का प्रयास करता है। तो इस तरह से वो जो हथिनी है वो बिल्कुल कभी एक हाथी के पास कभी दूसरे हाथी के पास जाते हुए किस तरह से दुखी होती है, ये राज्य लक्ष्मी की उस हथिनी से तुलना करते हुए राज्य लक्ष्मी के के दुख को वर्णन किया गया। वास्तव में राज्य लक्ष्मी का दुख यहाँ पे कोई राज्य लक्ष्मी स्त्री के रूप में, मनुष्य के रूप में नहीं, लेकिन उसका मानवीकरण किया गया कि एक स्त्री को यदि जो है एक कभी एक पुरुष के पास और दूसरा पुरुष उसको अपने बल दिखाकर प्राप्त करना चाहे तो वो उसकी किस तरह से वो आने इधर कभी उधर वो दुखी रहती है, खिन्न रहती है, उसका वर्णन है। तो यहाँ मैं आपके सामने पद्य है। विरुद्धयोर भृशमिह मंत्री मुख्ययोर महावने गज वन गजयोरिव अंतरे अनिश्चयात् गजवशयेव भीतया गतागतैर्ध्रुवमिह खिद्यते श्रिया। तो यहाँ पे कहा कि विरुद्धयो, देखिए द्विवचन में प्रयोग है, दो मंत्री हैं यहाँ, एक चाणक्य और एक राक्षस। इसी तरह से दो गज हैं, तो वन गज, तो वो भी द्विवचन में है, इसलिए यहाँ शब्दों में द्विवचन का प्रयोग है। तो विरुद्धयो मीन्स परस्पर विरोधी, भृश मीन्स बहुत अधिक विरोध करने वाले, और मंत्री मुख्ययो हो महावने वज वन गजयोरी। तो यहाँ पे देखिए ये भी श्लेष अलंकार और उपमा अलंकार का उदाहरण है। तो इसलिए यहाँ पे विरुद्धयो जो है ये मंत्री मुख्य के साथ भी लगेगा और ये वन गज के साथ भी लगेगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं विरुद्धयो में परस्पर अत्यधिक विरोधी वन वन गजयो, दो जंगली हाथियों के अंतरे बीच में, तो कहा महावने, तो महावन में परस्पर विरोधी दो जंगली हाथियों के समान विरुद्धयो आपस में विरोधी, इह इह मीन्स यहाँ पर, यहाँ पर मीन्स जो चंद्रगुप्त का राज्य और जहाँ चंद्रगुप्त है राज्य कर रहा है और यहाँ इस तरह जो मलयकेतु के साथ नगर से बाहर रहा है रह रहा है। तो इस परिस्थिति में मंत्री मुख्ययो हो, दो मंत्री मुख्य, दो मुख्य मंत्रियों के अंतर मध्य में। तो अब हम अगर अनुवाद करेंगे तो हम कैसे करेंगे? देखिए अनुवाद जब हम करते हैं तो हमें अनुवाद इस तरह से करना चाहिए कि जो पद प्रयुक्त हुए हैं उन्हीं का शब्दशः अनुवाद हो जाए। उसको हम वाक्य भी अगर प्रयास करें कि शब्दों को जिस प्रकार से प्रयोग किया उसी प्रकार से यदि हम दो अर्थों को भी लें तो और अधिक जो अर्थ जो है वो स्पष्ट होता है। तो हमने कहा कि महावने विशाल जंगल में भृशम विरुद्धयो अत्यधिक विरोधी वन गजयो हो जंगली हाथियों के समान, इह इह मीन्स यहाँ पर इस चंद्रगुप्त के राज्य में मंत्री मुख्ययो विरुद्धयो, विरुद्धयो में परस्पर विरोधी मुख्य मंत्रियों के अंतरे में इस बीच में अनिश्चयात, अनिश्चयात जो है निश्चय ना कर सकने के कारण। गजवशया एवं भीतया, भीतया मीन्स डरी हुई, गजवशया, गजवशया मीन्स जंगली हथिनी के समान लक्ष्मी, श्रिया मीन्स लक्ष्मी, गतागतई जाने और आने से ध्रुवम निश्चित रूप से ही खिद्यते, यहाँ अर्थात इस राज्य में खिद्यते मीन्स दुखी हो रही है। तो यहाँ पे देखिए बड़े ही सुंदर उसमें उदाहरण से बताया कि जैसे दो जंगली हाथी में हथनी जो है फंस जाए और कभी इधर बलवान है तो उधर चली जाए, कभी इधर वो बलवान दूसरा तो वहां चली जाए। इसी तरह से यहाँ पर भी चाणक्य और राक्षस दोनों ही बराबर बलशाली बुद्धिमान हैं और वो चाणक्य भी अपने बुद्धि के प्रयोग से उसको अपने वश में करना चाह रहा है, ले जाता ले गया है वो तो चंद्रगुप्त को प्राप्त करा दिए, और उधर जो है वो राक्षस भी उस राज्य लक्ष्मी को छीन रहा है। और कभी कभी ऐसा लगता है कि चंद्रगुप्त की राज्य लक्ष्मी चंद्रगुप्त से मलयकेतु को प्राप्त हो जाएगी। तो इसमें जो है दुखी कौन हो रहा है, भयभीत कौन आ रहा है? जैसे हथनी भयभीत हो रही है या जाने आने से और दुखी हो रही है, उसी प्रकार से राजलक्ष्मी भी भयभीत है और अत्यंत दुखी है कि उसे ये समझ में नहीं आ रहा कि मैं मेरा कहाँ पर स्थान होगा, मैं चाणक्य चंद्रगुप्त के पास रह पाऊंगी या कि राक्षस मुझे मलयकेतु के पास प्राप्त करवा देगा। तो इस प्रकार से राज्य लक्ष्मी का के दुख का, उसके भय का वर्णन करते हुए उन्होंने तुलना की है गजवशी के साथ, जो दो वन गजों के भीतर उनके बल के कारण दो जाने आने से एक दूसरे के पास वहां दुखी हो रही है और निश्चय नहीं कर पा रही कि मैं कहाँ जाऊं। तो इस प्रकार से ये पद्य आपके सामने ये स्पष्ट करता है कि किस तरह चाणक्य और राक्षस दोनों ही प्रयास कर रहे हैं राज्य लक्ष्मी को प्राप्त करने के लिए। चाणक्य ने प्राप्त कर लिया है और राक्षस जो है उसे छीनने का प्रयास कर रहा है। तो इसी के साथ आप सबका धन्यवाद। अगले व्याख्यान में मैं इस पद्य से संबंधित जो अन्य जानकारी है वो आपके सामने रखूंगी। तब तक के लिए सभी को मेरा नमस्कार।